संतवाणी में आज गुरु अर्जुन देव जी का एक शब्द लेने जा रहे हैं। गुरु अर्जुन देव जी का जन्म पंद्रह ईस्वी में हुआ और 1606 ईस्वी तक पंजाब की धरती पर गुरु अर्जुन देव जी अपना गीत गाते रहे। कहते हैं गुरु अर्जुन देव, नारायण नरपति नमस्कार। कहते हैं मैं गोविंद को नमस्कार करता हूँ और नरपति अर्थात सदगुरु को नमस्कार करता हूँ। गुरु को नमस्कार करता हूँ, गोविंद को नमस्कार करता हूँ। इसके लिए गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं, गंगा जल गुरु गोविंद नाम। कहते हैं गुरु स्वयं में गंगा जल है और गोविंद का नाम जो ओंकार है, जो अनाहत नाद है, प्रणव है, उद्गीत है, जो हमारी आत्मा का संगीत है, जो हमारी आत्मा की ध्वनि है, उसको गोविंद का नाम कहते हैं। कहते हैं गोविंद का नाम तत्व गंगा जल है। गुरु भी गंगा जल है और ओंकार भी गंगा जल है। जो सिमरे तिसकी गति होए, जो भी गुरु का सुमिरन करता है, जो ओंकार का सुमिरन करता है, ओंकार के माध्यम से गोविंद का सुमिरन करता है, वो परम गति को, परम विश्राम को, परम पद को, मोक्ष को प्राप्त कर लेता है। पीवत बहुरी न हो ही ब्रह्माम, और इस गंगाजल का जो पान करता है, गुरु के गंगाजल का और गोविंद के सुमिरन के गंगाजल का, वह कभी भी विभिन्न योनियों में दिग्भ्रमित नहीं होता, भटकता नहीं है। पूजा जाप ताप स्नान सिमरत नाम भय नहीं काम। दूसरी तरफ कहते हैं कि जैसे लोग पूजा से शुरू करते हैं, बोलते हैं ठीक है, लोग जाप करते हैं मंत्र का, तप करते हैं, तीर्थों में स्नान करते हैं, कहते हैं इनकी उपयोगिता हो सकती है, शुरू के लिए इनकी ज़रूरत भी है, लेकिन सिमरत नाम भय नहीं काम, जहाँ से ओंकार की साधना शुरू होती है वहाँ से अब उनकी ज़रूरत नहीं रहती। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, ऐसे गुरु को बलि बलि जाइए। अब गुरु का वर्णन शुरू करते हैं। पहले नरपति गुरु का वर्णन कर रहे हैं, बाद में गोविंद का वर्णन करेंगे। पहले गुरु की महिमा का बखान कर रहे हैं, बाद में गोविंद की महिमा का बखान करेंगे। कहते हैं ऐसे गुरु को बलि बलि जाइए, आप मुकुट मोहि तारे। कहते हैं कि ऐसे गुरु को मैं बार बार मैं उनके प्रति बलिहारी जाता हूँ, जिसके लिए गुरु नानक कहते हैं सतगुरु को बलि जाइए।
सदगुरु की बलिहारी जाओ, सदगुरु के प्रति अहोभाव से भरो, जित मिलिए परम गति पाइए। जो सदगुरु से नाता जोड़ लेता है वो परम गति को प्राप्त कर लेता है, मोक्ष को प्राप्त करता है, निर्वाण को प्राप्त कर लेता है। कहते हैं सुर नर मुनिजन लोच दे सो सदगुरु दिया बुझाए जी। जितने देवता हैं, जितने मनुष्य हैं, जितने मुनि हैं, वो सब गोविंद को प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन सदगुरु ने बड़े आसानी से सहज ही गोविंद का ज्ञान हमें करा दिया। इसलिए कहते हैं ऐसे गुरु को सद, ऐसे गुरु को बल बल जाइए, आप मुकुट मोहितारे। स्वयं भी मुक्त होता है और फिर अपने शिष्यों को अभी उद्धार करता है, उनको भी तारता है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, कौन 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 गुण कहिए। कहते हैं कि गुरु के गुणों का मैं क्या वर्णन करूं, मेरे पास शब्द नहीं है कि गुरु के गुणों का मैं वर्णन कर सकूं। जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं गुरु जैसा ना ही को देव। कई देवता है लेकिन गुरु जैसा देवता कोई नहीं है। जिस मस्तक भाग सो लगा सेव, जिस लेकिन कहते हैं जिसका परम सौभाग्य होता है वही गुरु की सेवा कर पाता है, गुरु से नाता जोड़ पाता है। कहते कौन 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 गुण कहिए और अंत नहीं कछु पारे। कहते हैं कि गुरु के गुणों का कोई अंत नहीं है, कितने गुणों का मैं वर्णन करूं। ऐसे ही अहोभाव की दशा में कभी कबीर साहब ने लिखा है, सब धरती कागज करूं आ लेखनी सब बन राय। पूरी धरती को कागज कर दूं और जितने जंगल के वृक्ष हैं सबकी मैं कलम बना दूं, सात समंद की मसी करूं और जितने सात समुद्र हैं सबके पानी को मैं स्याही कर दूं, तब भी गुरुगुण लिखा न जाए, तब भी गुरु के गुणों का वर्णन नहीं किया जा सकता। ये देख रहे हो, अहोभाव की पराकाष्ठा है। कहते हैं इसी बात को गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं, सदगुरु मेरा सरब प्रतिपाले, सदगुरु मेरा मारी जिवाले। कैसा है मेरा सदगुरु? अपने सभी शिष्यों का पालन करता है, उनको आत्मिक विकास की दिशा में ले जाता है। सदगुरु मेरा मार जीवाले, सदगुरु मुझे जीवित मरिए भौजल तरिए का ज्ञान कराता है, समाधि में मरने की कला बताता है और फिर उसको गोविंद के प्रति पुनर्जीवन देता है, गोविंद के साथ जीने का उसको मौका देता है। सदगुरु मेरा मार जीवाले, जीते जी उसको मारता है समाधि में ले जा करके और फिर नया जीवन प्रदान करता है। और सदगुरु मेरे की बड़ी आई, मैंने मैं अपने सदगुरु की स्तुति किन शब्दों में करूं, किन शब्दों में उसकी प्रशंसा करूं। प्रगट भाई है सबनी थाई, मेरे गुरु का की जो महिमा है, उसका जो गौरव है, वो सब जगह स्वयं ही प्रकट है।
कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, लाख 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 कई कोरे को है ऐसे विचारो। कहते हैं गुरु के कितने गुण हैं? कहते हैं लाख है, संतोष नहीं होता। कहते नहीं, लाख और लाख, फिर भी संतोष नहीं होता। फिर कहते हैं और लाख, फिर भी संतोष नहीं होता है। तो कहते कई करोड़ है, कई करोड़ है, को है ऐसे विचारो। ऐसा ऐसा कोई है मनुष्य जो गुरु के गुणों पर विचार कर सकता है कि कौन कौन से गुण हैं उसके? जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं, सदगुरु के हो सद बल जाइए। मैं सदा सदगुरु की बलिहारी जाता हूँ। प्रगट मार्ग जिनी कर दिखलाइया, जिसने प्रभु के मार्ग को हमारे सामने प्रकट किया, जो प्रभु के मार्ग का उद्घाटन किया। और जिन गुरु सेवैया तिस भय न व्यापे, इसलिए जो सदगुरु की सेवा में रत रहते हैं उनको किसी प्रकार का भय नहीं होता। और जिन गुरु सेवैया तिस दुख न संताप है, जो गुरु की सेवा करते हैं उनको कोई दुख या संताप नहीं होता। नानक शोधे सिमरित वेद, नानक देव जी कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी के माध्यम से कि मैंने सभी वेदों का शोधन किया है, स्मृतियों का शोधन किया है, पार ब्रह्म गुरु नाही भेद। तब इस निष्कर्ष पर मैं पहुंचा हूं कि पार ब्रह्म परमात्मा में और गुरु में कोई भेद नहीं है, प्रकट ब्रह्म ही गुरु है, और जब निराकार गुरु हो जाता है तो वही गोविंद है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी कि विषम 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 ही भई है। अब तक गुरु का वर्णन उन्होंने किया, अब गोविंद का वर्णन कर रहे हैं कि गोविंद कैसा है। कहते हैं क्या कहूँ, विषम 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 ही भई है। कहते हैं कि मैं तो विस्मित हो गया हूँ, गोविंद को देख करके मैं चकित हो गया हूँ, मैं आश्चर्य से भर गया हूँ। जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं, मेरा सुंदर स्वामी जी हूँ चरण कमल पगछारा। मेरा स्वामी, मेरा गोविंद कैसा है? कहते हैं मैं बहुत ही सुंदर है और मैं उसके चरण कमलों की धूल जैसी हूँ। और गोविंद का चरण कमल क्या है? हमारी आत्मा, जिसको ज्ञानी आत्मा कहते हैं, उसी को जो भक्त होते हैं गोविंद का चरण कमल कहते हैं। कहते हैं कि मैं उसके चरणों की धूल हूँ, उसका चरण कमल इतना सुंदर है कि हूँ विषम भाई जी हरि दर्शन देख अपारा। मैं तो बिल्कुल उसका दर्शन करके गोविंद का मैं तो बिल्कुल विस्मित हो गया हूँ। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी कि विषम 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 ही भई है, लाल गुलाल रंगारे। कैसा है गोविंद का चरण कमल देखने में? कहते हैं कि लाल है, बड़ा सुंदर रंग है, जैसे गुलाल होता है उस तरह का लाल है, जो दिव्य आलोक आत्मा का है उसकी ओर इशारा कर रहे हैं। और जब कहते हैं कि लाल गुलाल है तो लाल गुलाल एक तो दिव्य आलोक का प्रतीक है, दूसरे आनंद का प्रतीक है क्योंकि हम होली मनाते हैं अबीर से, और प्रेम का भी प्रतीक है क्योंकि हम प्रेम से होली में गले मिलते हैं। जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं, जन नानक कंत रंगीला पाया, फिर दुख न लागे आए। कैसा है मेरा गोविंद? वह कहते हैं बड़ा रंगीला है, बड़ा प्रेमल है, बड़ा आनंदमय है। और एक बार जो गोविंद मिल जाता है तो फिर दुख हमारे पास नहीं आता, फिर तो हमेशा आनंद ही आनंद रहता है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, कह नानक संतन रस आई है। कहते हैं मगर गोविंद, ऐसे गोविंद का अनुभव कर कौन कर सकता है? संत ही कर सकता है। संत उस गोविंद के आनंद का मजा लेता है। जिसके लिए रजब साहब कहते हैं, संतो मगन भया मन मेरा। कहते हैं कि मेरा मन गोविंद को देख करके मगन हो गया है, मस्त हो गया है। और कहते हैं अहनि सदा एक रस लागा। अब तो रात दिन बस राम रस पीता रहता हूँ और मस्त रहता हूँ। दिया दरीबे डेरा, और इसके लिए मैं कोई जंगल मुझे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, पर्वत और कंदराओं में रहने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मैं तो संसार में ही डेरा डाले बैठा हूँ और गोविंद के स्मरण का, गोविंद के रस का, गोविंद के आनंद का मज़ा लेता रहता हूँ। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, कह नानक संतन रस आई है। <clears throat> वह जो आनंद है वो संतों को प्राप्त होता है। ज्यों चाख ही गूंगा मुस्कारे, लेकिन गूंगा को अगर गुड़ दे दो तो क्या करेगा? वो खाएगा, मज़ा लेगा, मुस्काएगा, लेकिन उसके पास शब्द नहीं है बताने को। ऐसे ही संत मज़ा तो ले रहे हैं गोविंद का, लेकिन शब्दों में उसका वर्णन करना बड़ा कठिन है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, आत्म अनुभव ज्ञान की जो कोई पूछे बात। जो आत्मा का अनुभव है और उसके अनुभव के बारे में लोग पूछते हैं कि अच्छा आत्मा का अनुभव कैसा होता है, गोविंद का अनुभव कैसा होता है, तो कबीर साहब कहते हैं सो गूंगा गुड़ खाई के कहे कौन मुख स्वाद। अब ऐसा होता है कि कोई गूंगा गुड़ खा रहा है, उसको अच्छा लग रहा है, मुस्कुरा रहा है, लेकिन वो बताए भी तो कैसे बताए। ऐसे संतों की भी उस जो स्थिति होती है गोविंद के सुमिरन का आनंद लेने के बाद वो किसी गूंगे की तरह हो जाती है। संतवाणी को यहीं विराम देते हैं। नॉलेज।